ब्रैकेट में यह धारा bharat के संविधान की इस बात की इजाजत देती है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में कि कोई भी राज्य, वो madhyapradesh हो, क्योंकि आपने तीन तीन ईमानदारी की और एक बेईमानी की सरकार बनाई है। तीन बार ईमानदारी की बनाई तब भी यह कोशिश नहीं की, और एक बार वापस ले ली झटके से तब भी कोशिश नहीं कर रहे, तब भी इस बात का डर नहीं लगा कि चली गई थी बड़ी मुश्किल से आई है, कम से कम यह मौका तो न गंवाएं। इस पे भी उन्होंने कुछ नहीं करा। उनको लगता है बड़ी बड़ी बातें करते रहो। मैंने सुना है कि कुछ थोड़ा बहुत योगी का असर आ गया उनमें। एक बार कहीं भाषण दे रहे थे, मैंने जब उनका भाषण देखा, माफ कीजिएगा मैं बड़ी इज्जत करता हूं उनकी, उनकी निजी पर्सनालिटी पर सवाल न लें, वो कह रहे थे मैं जमीन में गाड़ दूंगा, वो उस वक्त खुद ही हिल रहे थे। मैंने कहा ये किसी शब्द को बोलो उसकी मर्यादा तो रखो यार, उस शब्द के माने भी इतने डरपोक लग रहे हैं यार, पता नहीं यार खुद जा रहे हो या गाड़ रहे हो, क्या कर रहे हो यार, हिले जा रहे हैं। वो मामा से कहिए कि मामा बहुत होते हैं बीस साल जीवन में, कुछ कौमें ऐसी हैं कि चौबीस घंटे में अपना एजेंडा पूरा कर लेती हैं, इसलिए कि यह हमारा है, कुछ कुछ जैसा लगता है हम जैसा ही, इस वजह से छूट नहीं होगी। राष्ट्रों के जीवन में बीस साल बहुत बड़ा समय होता है, बहुत बड़ा समय होता है। सबको जाना है, लेकिन जाने के बाद मामा जी से कहिएगा, स्कूलों की किताबों में तो पढ़ाया जाएगा कि एक आदमी चार बार मुख्यमंत्री हुआ, यह तो पढ़ाया जाएगा, लेकिन राष्ट्र आपको याद नहीं रखेगा। आप किताब तक सीमा सीमित रहना चाहते हैं या करोड़ों लोगों को लाखों लाखों साल तक जिंदा रहना चाहते हैं, यह तय करिए।
आप देख रहे हैं dakhal news.